आप देख रहे हैं नेशनल वाच खबरों का खजाना और उसको आगे बढ़ाने के लिए इस नेशनल आईपी यात्रा का आयोजन किया गया है और दोस्तों इसके साथ ही पिएजडी चेमबर के यूपी चैप्टर ने महिला उपसमती यानि विमिन इन बिजनस अलाइंस वीबा के लांच की घोशना की है और इस पहल का उद्देश है कि राज में महिला उद्दम्यों को नेटवर्किंग, मेंटर्शिप और संसादनों तक पहुच बनाने के लिए एक मंच दिया जाए और महिलाओं को सशक्त बनाया जाए प्रदेश एक बड़ा प्रदेश है और यहां स्रम भी है बड़ा बजार भी और MSMी लगब 96 लाके काईयां MSMी की है जो भारत सरकार का जो पोटल है उद्दम पोटल उसके अभी रेजिस्टेशन उतने नहीं थे लेकिन सरकार के लगातार प्रयास से MSMी के लगातार एक अभियान चला करके जनकदवार हमारे जितने भी उद्दमी शंगठन ने उनका भी सयोग है और लगातार रेजिस्टेशन बढ़ रहा है हम लोग दो गुना करी 22 से 23 लाक रेजिस्टर MSMी हो गए है और इसको लगातार आगे बढ़ाया जा रहा है MSMी को दो लाक करोड का लोन बैंकों से इस बार मार्च तक हो जाएगा भी कल मुकमंती जी का प्रोग्राम था 31 लाक करोड का कल लोन का बितना रूड़ा लगवग ढाई लाक हो दिमियों को फूरे प्रदेस में इसके पहले 3 जन्वरी को 50 लाक करोड का था और इसके पहले एक प् पीच में बैठ करके सरकार प्रयास करती कि जो भी योजनाएं उनके सहत हमारे जो भी उत्यमियों उनको लोन के तो प्रयास सरकार का और नई-णई तमाम सरीके से लैंड-बैंक तयार करना उसके लिए प्लच पार्क हम लोगों ने एक आईसी योजना लांच की है जो किसी प्रदेश में नहीं है हम एक परसेंट ब्याज पर लोगों को पैसा देते हैं दस एकर से लेकर पचास एकर तक कोई भू मिलाता है उसको पास करके उस पर विजली रोज सब विक्सित करके वही बेचेगा जो उसका मालिक है सरकार के वह लेंड बेंड तैयार करने के लिए प्रोसाहिब करने के लिए पचास लाग रुपए एकर उसको पैसा दे देती है और प्लच कर लेती है आप विक्सित करके MSME को प्लाग में चीए उसमें सो परसेंट इस्टैम ड्यूटी की छूट हो कि हम पैसा भी देंगे पूर्ती के लिए वहां एक सबिस्टैस्टन बना करके 24 गंटे विचली तो यह सारी सुविदाय सरकार दे रही है और उसके लिए हम ग्यारवां कल उन्नाओं में हम लोगों ने प्लच पार्ग को चिक दिया है जस जन्पदों में हम पहले दे चुके हैं अलिगर कानपूर और मेरा फरनगर बारा जन्पद हैसे जहां यह प्लच पर बारा तेरा जगे पाइप लाइन में है जिनका काम चलता है तो जमीन लेंड बेंग प्यार करना ताकि इंडेस्टी को लेंड चाहिए तो लेंड मिल देखिए यह कारकम यह जिचेंबर आप कॉमर्स ने इसी ज्यादा से ज्यादा आएं जोड़ें और इसमें रिजिश्टाइड करा में ताकि उनकी इंडेस्टी को फॉष मिलें ज्यादा से ज्यादा जिसे अब हम लोगों ने इन्टर नेशनल ट्रेट्स हो किया यूपी में नोड़ा में किया नोड़ा के बाद बही भारतेक्स का प्रोग्राम टेस्टाइल का हुआ मंदपम में गोरक्तुर में हुआ लखनव में हुआ यह सब कारकम रहते हैं कि जो भी में से मीज है इनकी पैकेजिंग अच्छी हो इनको जो हमारे सारे संगतन मिल करके इसको आगे बढ़ा रहे हैं कि ज्यादा से ज्यादा ग्रोथ करें इ आज ही जैसे आप देख रहे हैं कि राकेश सचान जी ने आई पी आत्रागा उद्गाटन किया है यह मिनिस्ट्री आप MSME से स्पॉंसर्ड एक प्रोग्राम है जिसमें मिनिस्ट्री आप MSME और प्रदेश सरकार जोनों मिलकर के जो MSME है वो जो इन्नोवेशन करते हैं वो ज आई पी जो इनका इंटलेक्ट्वल प्रॉपर्टी राइट है उसको प्रोटेक्ट करके जिससे कि वो कई सालों तक उसका फाइदा उठा सकते हैं दूसरा उसको कापी ना कर लें क्योंकि इसकी अवेरनेस बहुत कम है और सरकार से मिलकर के यह हम जगह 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 अभी हम यह पांच वें हमारी आई-पी आतना है पूरे देश में इस तरह की आयपी आत्राएं किये जा रही हैं और इसमें हमें पूरा सहीयोग है सरकार का मंत्री जी से और मप्रदेश कानपूर से आया है ہے श्री विके वर्वा जी और कई सारे ऐसे जिस बैंक्स हैं सबके सहीयोग से बना जा रहा हूँ पीजडी सीसिया के लखनों में हमारा आफिस है उत्र प्रदेश के लिए इस पे हमारा MSME Mentoring and Facilitation Cell है किसी भी छोटे उद्द्ध में को कोई भी अगर दिक्कत है आई पी आतरा के registration में हमारे लोग उहां पे हैं उनको handle करेंगे उनको बताएंगे कि कैसे उसमें आप अपना registration करा सकते हैं यह पूरी facility जो awareness पूरा हम पूरे प्रदेश में कर रहे हैं और जो दूसरी जो बहुत महत्रपण बात है अभी हमारे यूपी चेप्टर में एक women led entrepreneurs का जिसमें की हमने एक sub committee बनाई है क्योंकि हम जितने women entrepreneurs है उसके लिए भी हमने एक committee बनाई है जिसका नाम है वीवा करके हमने बनाई है जिसमें जितनी women's है हमारे industry के साथ जुड़ी हूई है और भी हम सब को बुला रहे हैं तो जिससे कि उनकी जो भी problem है उनके लिए क्या क्या scheme है उनके लिए क्या क्या सरकार कर रही है उस सब के initiative है PhD Chamber का यूपी chapter में यह जो committee हमने बनाई है एक अलग से उसरा women-led entrepreneurs मेरे नाम निसिस कवेता निकम है और मैं PhD Chamber of Commerce में जो women का सब कमिटी है उसकी मैं चैपरसन हूँ मैं 25 साल का experience आजना अनुपन और भी है क्योंकि मैं करम safety उव्योग से मेरा वासना है पिसले पचे सालों से और थू प्छी चेंबर इस एडिविया एंडेवर तो बिंग आप अलग से लगता है कि जो MSME सेक्टर है या फिर जो अंस्परनोंशिप जो बिस्स सेक्टर है विदिन UP is a lot of percentage is governed by the women entrepreneurs themselves तो अगर इनका अपलिफमें होता है इनकी understanding होती है, alignment होती है, government की policies के साथ, so I believe we will be able to contribute to a lot of growth and growth not only of the economy, making it towards the one trillion economy, but also bringing up all our entrepreneur sisters to come to the level in which we can cater to not only international, not only national levels, but also the international needs. So this is the objective behind the women in business alliance which is the name, Veeba is the name of our subcommittee associated with the PhD chamber. जो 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 जिपने भी लोग एंपलोइमें भी करते हैं या किसी भी जिसे हमारी एक्सिस्टर हैं यहां पर जो जूट की इंडस्ट्री से हैं, तो उनकी जहां जिपने भी लोग employed हैं वो कि रामीन महिलाएं हैं और कि रामीन महिलाओं को अगर हम इस तरह का मौका देते हैं और उनकी understanding बढ़ाते हैं तो डेफिनिटली उसी से ही इनका प्रोग भी होना देगा तो दोस्तों देखा अपने PhD चेमबर ने आज दो कारिकरम आयूजित किये हैं और बौधिक लोग इस बात को जान पाएंगे बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों